हम लोग तो दो मीटर कफन लेकर ही चलते हैं और अंतिम मंशा भी है कि दो मीटर का भगवा कफन में ही लिपट के चले जाए, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक मारे हैं और दस मरने के लिए यहाँ रेडी हैं हम लोग। कि नीतीश कुमार जी आप चिंता नहीं कीजिए, जिस ये 45 डिग्री सेल्सियस में हमारा एक मंडल अध्यक्ष ऊर्जा के साथ काम करता है, उतनी भी क्षमता आपके पास नहीं है। तो इसलिए अब वो नष्टो नाबूद हो चुके हैं और जो भी बचा है वो उनको 2024 में पता चल जाएगा। और पीएम मटेरियल बन के घूम रहे हैं।
आप लोग गए थे वहां पे मिर्ची लेकर प्रशासन को झोंकने के लिए क्या?
<laughs> मिर्ची लेकर हम लोग क्यों जाएंगे? मालूम है नीतीश जी के पास कोई कार्यकर्ता अब नहीं है, उनके पास अफसरशाही है जो वो दिखाते आ रहे हैं कि अगर शिक्षक गया वहाँ, जो टीटी पास है अगर गया जो भाई हमको नौकरी कब दीजिएगा, तो पहले इसको मारो। अगर शिक्षक जो गया जो भाई हमको राज्यकर्मी का दर्जा दीजिए, तो उसको भी मारो। अब हम लोग चले इन सब के सपोर्ट में।
अभी हमारे साथ यहाँ पे कुछ भाजपा के कार्यकर्ता प्रतिनिधि हैं और इसमें से मैं बता दूं कुछ ऐसे लोग भी हैं जो कल वहां पे लाठी डंडा खा के आए। यहाँ पे देख रहे हैं या प्रत्यक्ष में आप देख रहे हैं उंगली में इनको चोट लगी थी। ये भी कल वहां पे गए थे विधानसभा घेराव करने के लिए, घेराव करने के लिए गए थे
जी। हम लोग बिहार में जो अभी शिक्षकों के साथ अत्याचार हो रहा है, युवाओं के साथ अत्याचार, विद्यार्थियों के साथ, महिलाओं के साथ, किसानों के साथ, उसकी आवाज़ को उठाने के लिए उसके सरकार के खिलाफ विरोध मार्च हम लोगों ने विधानसभा मार्च शांतिपूर्वक हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी के नेतृत्व में और हमारे जिला से उपेंद्र कुशवाहा आदरणीय जिला अध्यक्ष जी के नेतृत्व में हम लोगों ने वहां पहुंचा और शांतिपूर्वक गांधी मैदान से हम लोगों ने मार्च निकाला, जिसमें नीतीश कुमार और यहाँ के उप मुख्यमंत्री जो तेजस्वी यादव जो कहते हैं हम, वो एक समय में संविधान बचाओ यात्रा निकाल रहे थे। कल हमारा संविधान तार तार हुआ है। उन लोगों की बौखलाहट के कारण, उनकी औच्छिक मानसिकता के कारण वो विरोधियों का आवाज़ बंद करना चाहते हैं, वो आवाज़ को सुनना नहीं चाहते हैं कि विपक्ष क्या कह रहा है। विपक्ष जनता की आवाज़ को सब दिन से उठाते आया है और हम लोग अनवरत उठाते ही रहेंगे। इसी के लिए हम लोगों ने विरोध मार्च निकाला, विधानसभा के लिए जा रहे थे। रास्ते में ही उन्होंने पूरा पहले से सुनियोजित ढंग से प्रशासन के शिखा चढ़ा के दिशा निर्देश के तहत उन्होंने कल सोची समझी यह दंगा फसाद कल पूरे बिहार की जनता के साथ हुई है, बिहार के राजनीतिक पार्टियों के साथ हुई है कल, जिसमें हमारे एक सच्चे सिपाही जो अपना जीवन की आहुति दी है, जहानाबाद से वो जिला महामंत्री थे, दिन रात वो देश की सेवा के लिए और भारतीय जनता पार्टी के लिए कार्य कर रहे थे, उनकी शहादत हम लोगों ने दी है। यह कतई बर्दाश्त नहीं होगा। वहाँ हम लोग जब गए तो हमें रास्ते में ही दिखा कि पहले से वहाँ पानी का जल विभाग का वहाँ पूरा टंकी लगा हुआ है, आंसू के गैस गोले के वहाँ सारे इंतजाम थे, लाठी डंडे से सुनियोजित तरीके से पुलिस वहाँ खड़ी थी। प्रशासन पहले से किया हुआ था कि इनको रोकना है, इनके साथ ऐसा व्यवहार करना है ताकि इनकी आवाज़ को बंद किया जाए और हम लोग अपनी मनमानी की सरकार बिहार में चलाते रहें।
मतलब ऐसा व्यवस्था पहले से किया गया था, है ना? आपको और कहीं चोट लगी है हाथ में, उंगली में?
जी, हमें हमें पैर में मोच आई है, दौड़ने के भागने के दरमियान पैर में मोच आई है, हाथ में लगी है।
अच्छा,
और हमारे ज़िले के कई ऐसे कार्यकर्ता हैं, जाबाज कार्यकर्ता, जिनको कि कल उस रैली में उनके साथ चोटें आई हैं, उनको मारपीट हुआ है। और पूरे देश, पूरे प्रदेश के हमारे कार्यकर्ताओं के साथ कल यह औक्षिक मानसिकता के कारण, नीतीश कुमार के कारण कल हमारे कार्यकर्ताओं के साथ ऐसा घटना हुआ है।
बिल्कुल। आ, हमारे साथ यहाँ पे दल सिंह सराय पश्चिमी मंडल के मंडल अध्यक्ष हैं। आप लोग गए थे वहाँ पे मिर्ची लेकर प्रशासन को झोंकने के लिए क्या?
<laughs> मिर्ची लेकर हम लोग क्यों जाएंगे? और रह गई बात, तो ये जो महागठबंधन की सरकार है, आप लोगों को भी भली भांति मालूम होगा उसमें कितने सारे मिर्ची पार्टी हैं, कितने सारे उसमें हल्दी पार्टी हैं, वो सारे गुण उसमें पाए जाते हैं। तो हो सकता है कि महागठबंधन के किसी ने मिर्ची एक बोरा भर के लाया होगा और हमारे भारतीय जनता पार्टी के जो कार्यकर्ता हैं उनको फंसाने के लिए उसमें झोंक दिया होगा।
लेकिन सत्ता वाले तो कह रहे हैं और पुलिस प्रशासन भी कह रही है कि भाजपा वाले लाए थे वहाँ से, वो अपने अपने घर से लाए थे मिर्ची का पाउडर और वो फिर प्रशासन को परेशानी में डालने के लिए।
ये पूरा विश्व को मालूम है कि भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में जो भी केंद्र की सरकार है और बिहार में जो आने वाली सरकार है, इसी का तो आगाज देख करके ये डर गए। और नीतीश जी के जो गुंडे हैं वो जिस बर्बरता के साथ ये हमारे शहीद हुए हैं, जहानाबाद जिला के महामंत्री विजय कुमार सिंह जी, जो
अच्छा, ये ऐसे कैसे हो सकता है कि सुबह में वो जाते हैं कि हम जा रहे हैं विरोध मार्च में सम्मिलित होने के लिए जा रहे हैं और फिर शाम तक पता चलता है कि अब वो इस धरती पे नहीं रहे। ऐसे कैसे संभव हो सकता है, कैसे हो सकता है ये?
ये मुमकिन है क्योंकि ये महागठबंधन की सरकार है, इनके पास मालूम है नीतीश जी के पास कोई कार्यकर्ता अब नहीं है, उनके पास अफसरशाही है जो वो दिखाते आ रहे हैं। आप मीडिया कर्मी जितने भी हैं ये सभी तो लगातार आप लोग देख रहे होंगे कि अगर शिक्षक गया वहाँ, जो टीटी पास है अगर गया जो भाई हमको नौकरी कब दीजिएगा, तो पहले इसको मारो। अगर शिक्षक जो गया जो भाई हमको राज्यकर्मी का दर्जा दीजिए तो उसको भी मारो। अब हम लोग चले इन सब के सपोर्ट में, जो एकदम शांतिपूर्ण रूप से हम लोगों का प्रदेश, माननीय प्रदेश अध्यक्ष जी के नेतृत्व में हम लोग आक्रोश मार्च के लिए चले थे विधानसभा तक के लिए, लेकिन उन लोगों को पहले से सोचे समझे एकदम गुंडे सबको तैयार कर रखे थे। और जिस बर्बरता के साथ हमारे महिला मोर्चा के कितनी बहनें कितनी वहाँ पे घायल हुई हैं और हमारे कितने जाबाज कार्यकर्ता जो भी हैं वो घायल हुए हैं, और इस चीज़ों का कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और आज भी अभी अभी वीडियो आया है कि हमारे लालगंज के विधायक माननीय संजय सिंह जी, जीवेश मिश्रा जी को मार्शल आर्ट कराया गया है। मतलब को सदन में भी अगर एक लफ्ज कोई बोला तो उसको भी उठाकर फेंक दो बाहर, सीधा बात यह है। लेकिन सबसे घोर निंदा की बात यह है जो हमारे महामंत्री विजय कुमार सिंह जो अपने प्राणों की आहुति दिए हैं, उनके लिए माननीय नीतीश कुमार जी को करारा जवाब मिलेगा। और हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ऐलान कर चुके हैं बिहार में कि मैं मंडल अध्यक्ष हूं, इस होने के नाते मैं ये कहना चाहता हूं कि बोल दिए हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी कि नीतीश कुमार जी आप चिंता नहीं कीजिए, जिस ये 45 डिग्री सेल्सियस में हमारा एक मंडल अध्यक्ष ऊर्जा के साथ काम करता है, उतनी भी क्षमता आपके पास नहीं है। तो इसलिए अब वो नष्टो नाबूद हो चुके हैं और जो भी बचा है वो उनको 2024 में पता चल जाएगा। और पीएम मटेरियल बन के घूम रहे हैं अभी, ठीक है।
क्या बात।
पूरा बिहार में, बिहार तो उनसे संभला नहीं, अब वो पीएम मटेरियल बन के घूम रहे हैं पूरे देश में। पूरे देश के चोर को इकट्ठा कर लिए हैं और वो कहते हैं कि अब हम देश के प्रधानमंत्री बनेंगे। तो ये करारा जवाब इनको मिल जाएगा। 2024 में पहला ट्रेलर होगा और पूरा, पूरा फिल्म उनको 2025 में दिखा दिया जाएगा।
अच्छा, 24 में जो लोकसभा का चुनाव है, क्या लग रहा है कि इसका बुरा प्रभाव पड़ेगा सत्ता पे? अभी जो भी सरकार में है उन पे बुरा प्रभाव पड़ेगा क्या?
बुरा प्रभाव कि उनका बात खत्म हो गया। बिहार की जनता बुर्बक नहीं है, वो जिसको उठाना जानती है उसको गिराना भी जानती है। तो इसलिए अब नीतीश कुमार का अब कहीं कुछ बच नहीं गया, कहीं कुछ नहीं बचा है, वो उनका बात खत्म है। अब जो भी है उसमें तो मैं पहले ही बोल दिया, मिर्ची, हल्दी, नींबू एक पार्टी तो है नहीं, उसमें सब वैरायटी मिल जाएगा आपको।
आप लोग आप लोग वहाँ पे गए थे कल, आप लोग को भी डंडा लगा है क्या?
लगा है तो खैर उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। हम लोग तो दो मीटर कफन लेकर ही चलते हैं और अंतिम मंशा भी है कि दो मीटर का भगवा कफन में ही लिपट के चले जाएं, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक मारे हैं और दस मरने के लिए यहाँ रेडी हैं हम लोग।
अच्छा, ये विजय, हाँ, विजय कुमार सिंह जी के बारे में बताया जा रहा है कि वो लाठी डंडे के चोट से नहीं मरे हैं, वो कुछ और कारण था। तो
जी नहीं, वहाँ तो फूल बरस नहीं रहा था जो फूल से मर जाएंगे, वहाँ तो लाठी डंडा ही चला है और लाठी डंडे से ही, और उनके नीतीश कुमार के गुंडे ने बड़ी बर्बरता के साथ, वो तो और भी लोग मर जाते, बहुत लोग बहुत बुरी तरह जख्मी हैं और हॉस्पिटल में भी भर्ती हैं। उनका बहुत बुरा हश्र है, जितना बोलूँ मैं वो कम है, लेकिन उन्हें ये विजय कुमार जी की जो शहादता है ये खाली नहीं जाएगी, उनको भुगतना पड़ेगा। एक मैं दलसिंह सराय पश्चिमी मंडल के मंडल अध्यक्ष होने के नाते मैं बता देता हूँ कि ये चौबीस में उनको पता चल जाएगा और लगातार हम ये जारी रहेगा। अभी फिर मैं काला दिवस के रूप में आज मनाया गया और फिर मैं अभी जिला जाऊंगा और जिला में भी उनका जो बचा खुचा है श्राद्ध कर्म करूंगा, उनका जो है वहाँ पुतला दहन करूंगा।
थोड़ा आप आगे आइएगा। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम श्री राम चौधरी है।
आ, अभी आ, राजद के साथ नीतीश जी हैं, तेजस्वी जी के साथ हैं, लेकिन एक समय था जब नीतीश जी भाजपा से जुड़े हुए थे और फिर उनकी सरकार थी यहाँ पे अपने बिहार में। उस वक्त भी ऐसा होता था, सदन में विधायक को पीटा जाता था। क्या आप ऐसा मानते हैं?
नहीं, देखिए, भाजपा संस्कारी पार्टी है, ठीक है।
क्यों नहीं?
आज तक भाजपा ने किसी भी तरह का कोई गुंडागर्दी सदन के अंदर हो या सदन के बाहर हो, ठीक है। राष्ट्रीय स्वयंसेवी।
संस्थान जो है उसके लाइन और रास्ते पर चलता है। इसमें न चोर पैदा होता है न डकैत क्रिमिनल पैदा होता है। कल जितना भी आपने देखा एक भी पुलिस नहीं था। नीतीश कुमार और तेजस्वी जी के भेजे हुए पुलिस के भेष में टोटल के टोटल क्रिमिनल गुंडा लोग थे। पुलिस अगर होती है तो पुलिस इस ढंग से लाठी नहीं चलाती है। पुलिस का काम होता है अगर भीड़ है तो उसको डराना धमकाना किसी भी तरह से, ठीक है। पानी का टैंक अगर था तो पानी का फुहारा से डरा के उसको पीछे धकेलना होता है। पानी का फुहारा चलाते तो भीड़ छट जाता, भीड़ बिखर जाता, ठीक है। पानी का फुहारा भीड़ को हटाने के लिए होता है, लेकिन यहाँ पानी नहीं चलाया गया, यहाँ डंडा चलाया गया। पुलिस अगर होती तो पानी के फुहारा से धक्का मार के भीड़ को हटा देती। यहाँ गुंडा लोग थे जो पालतू गुंडा थे पहले से ट्रेंड, वेल ट्रेंड गुंडा, वो लोग जो है वो लाठी डंडा चलाया है। अगर ओरिजिनल पुलिस होती तो किसी भी कारण से इस ढंग से लाठी चलता, लेकिन जिस ढंग से डेंगाया गया ये बिल्कुल सोची समझी और पूरा पूर्व से प्री प्लान करके बदमाश गुंडा को वर्दी में लाके खड़ा कर दिया गया और उसके द्वारा ऐसा करवाया गया। मिर्ची उस लोग के ही गुंडा लोग के तरफ से छीटा गया है। अगर है किसी की औकात तो बता दीजिए किस कार्यकर्ता के हाथ से मिर्ची गया। वहाँ तो वीडियो कैमरा में और कैमरा सारे सब कुछ थे।
लेकिन कहा, कहा तो जा रहा है कि भाजपा के जो भी कार्यकर्ता थे वही सब।
पुलिस वाला गुंडा, हम बोल रहे हैं ना कि पुलिस के भेष में जो गुंडे लोग थे वही लोग मिर्ची का प्रयोग किए हैं, ठीक है, कि इन लोग के पार्टी का कार्यकर्ता को बदनाम किया जाए। और टोटल पुलिस नहीं, पुलिस के भेष में गुंडा लोग था, दूसरा कोई नहीं था। ये नीतीश कुमार के भेजे नहीं, हम तो नहीं गए थे, लेकिन हमने अपने दूरदर्शन पे ये इस चीज़ को देखा, उसमें दिखाई दे रहा है कि जितना भी लोग हैं सब पुलिस का गुंडा है, कोई पुलिस ओरिजिनल पुलिस उसमें था ही नहीं।
आप भी गए थे क्या? आप भी गए थे? धन्यवाद। अब बाकी कल क्या हुआ है पटना में आप सभी लोग जान रहे हैं और आगे जो चुनाव आने वाला है 2024 में लोकसभा का जो चुनाव आने वाला है उसमें क्या इसका प्रभाव पड़ेगा? क्या इस बार फिर नीतीश जी सत्ता से हटेंगे जो 15-17 साल से वो राज कर रहे हैं और इस तरह का जैसा इन लोगों का कहना है कि वो तानाशाही पे उतर आए हैं, वो हिटलर जैसा काम कर रहे हैं, तो क्या इसका बुरा प्रभाव उन पर पड़ेगा? इसको लेकर आपका क्या सोचना है हमें जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।